नमस्कार दोस्तों मैं नगीना सर्मा बुकाडो से हैपी लाइफ इद बुकाडो गाइडेन में आप सभी का तहदे से स्वागत करती हूँ दोस्तों यहाँ जो आप प्लांट देख रहे हो एसेमरोक का प्लांट है जिसको हम लोग खट्टी के नाम से जानते हैं इसमें आप देख रहे होंगे कि तीन इसके पत्ते में तीन भाग होते हैं यह छोती वाली भेडाइटी है और वो बड़ी भेडाइटी है आप देखोगे कि इसमें तीन ही नहीं चाड़ वाले भी मिलते हैं जिसमें चाड़ इस तरह की पत्तियां आपस में चाड़ होती है छ जादी के समय जो दुलहन है उसको भी ये लेकर वो आती हैं क्योंकि उनके धर में इसे बहुत ही महत दिया जाता है। हाई एंटी ऑक्षिदेंट है ये अगर इसको आप लेते हो तो आपके हर्ट में फायदा करेगा। पेट में होने वाली जो कवजियत वगएर वाली जो परसानी है उससे भी एदूर करता है। दोस्तों ये लक्षिदेंट माना जाता है। इसके चार पत्ते जो होते हैं वो इंगित करते हैं। फिट, होप, लव और लक्षिदेंट इसके लिए इसके पत्तों के जो भाग हैं वो माने जाते हैं। लेकिन अभी तक ये नहीं कहा जा सकता है कि इसमें तीन वाला जादा लकी है या चार वाला जादा लकी है। मेरे पास तीन वाले ही हैं ऐसे चार वाले की महता थोड़ी जादा होती है। सुनने में आता है कि चाड़ वाली अगर है आप इसको अपने घर में लगाए हो तो आपके यहां जो बूरी इभिल है बूरी शक्तियां है निगेटिविटी है वो नहीं आएगी दोस्तों इसको आप सलाद बना कर खा सकते हो चटनी चाय सैंड बीच में टॉपिंग करके इस पहुंचाएगा इसमें प्रोटीन कैलसियम आइडन बिटामेसी फाइवर इत्यादी होने के कारण एच छोटे छोटे जानवडों के लिए भी फैदे मन्द हैं इसको हम लोग खेत में ऐसे भी कभी कभी यह बिट्स के रूप में निकल जाता है और हम उखाड कर फेक देते है और यह आप पिंक कलर में देख रहे होंगे तो चलिए अब आज से आप इसको सेमरोक को यानि खटी को कलोब भी बोलते हैं इसको इसको अब से खाना सुरू कर दें फेकना बंद कर दें इसी के साथ मैं चलती हूँ अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी तब तक के ल जो आप होगी तूलती हैं.